Redmi 8A call recording file setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने कॉल रिकॉर्डिंग फाइल्स को देख सकते हैं या फिर कैसे चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर रिकॉर्डिंग सेटिंग करना तो आसान है और रिकॉर्ड करना भी आसान है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्डिंग के जो फाइल्स है वो कहाँ पे मिलेगा और कैसे आपको चेक करना है, आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही शो करके बताने वाला हूँ। तो सिंपली दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखें, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको भी मिल जाएगा आपका कॉल रिकॉर्डिंग फाइल्स। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें जाना है दोस्तों अपने मोबाइल के फाइल मैनेजर पे। ठीक है, अगर दोस्तों आप फ़ोन के डायलर पर जाते हैं तब भी आपको यहाँ पर मिलेगा कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन, लेकिन आपको थोड़ा सा नीचे में आना है, शो मोर पे क्लिक करना है और यहाँ पे है रिकॉर्डेड कॉल्स। ठीक है, जहाँ पे आप जाके देख, आ, देख सकते हैं रिकॉर्डेड कॉल्स को। लेकिन दोस्तों ये जो सेटिंग है ये स्पेसिफिक वॉइस है। ठीक है, मान लीजिए दोस्तों इस नंबर का आपको चेक करना है, तो यहाँ पे जो नंबर है उसके अगर हम शो मोर पे जाते हैं तो कॉल रिकॉर्डेड मिल जाएगा। अगर रिकॉर्डेड कॉल्स है तो ही आपको शो करेगा। ठीक है, तो एक एक करके आपका बहुत टाइम जाएगा, तो बस फाइल मैनेजर पे जाइए और अपना यहाँ पे, आ, फाइल ओपन कर लीजिए। ठीक है, फोल्डर्स को ओपन कर लीजिए। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके अगर आप एसडी कार्ड यूज़ करें तो इंटरनल स्टोरेज पर ही जाइए। ठीक है, इंटरनल स्टोरेज। उसके बाद आपको क्या करना है, एम आई यू आई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है साउंड रिकॉर्डर पर और लास्ट में आपको मिलेगा ये कॉल रिकॉर्डिंग। ठीक है, तो इसमें क्लिक करें और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं आपका कॉल रिकॉर्डिंग्स। तो ये है दोस्तों आपका कॉल रिकॉर्डिंग फाइल्स। तो अगर दोस्तों आपको कॉल रिकॉर्डिंग फाइल्स किसी को सेंड करना है, आपको सुनना है दोबारा से या फिर डिलीट करना है, तो वहाँ से सब कुछ आप मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से आप कॉल रिकॉर्डिंग फाइल्स को वहाँ से मैनेज कीजिए। और आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.